Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Indian Navy Tradesman Mate का तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल के आया है आईटीआई वालों के लिए, इसका एग्जाम डेट डिक्लेयर हो गया है। तो आप लोगों का पास ज़्यादा टाइम नहीं है, जस्ट पाँच छः दिन का टाइम है। तो उससे पहले कैसे आप लोग को प्रिपरेशन करना पड़ेगा, क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, और पचास प्रैक्टिस सेट को अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका रिलेटेड मैं एक वीडियो पोस्ट करा दिया हूँ मेरा चैनल में, तो वो वाला वीडियो आप लोग जाके देख सकते हैं मेरा चैनल से। तो जो भी स्टूडेंट आज मेरा चैनल में नया है वो सब स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को पल पल का अपडेट मिलता रहेगा। तो रेगुलर क्लासेस चल रहा है इंडियन नेवी के लिए। आज जीके का क्लास होगा। टोटल जो भी क्वेश्चन रहेगा थर्टी क्वेश्चन रहेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो मैं आंसर बताने से पहले आप लोग आंसर देने का कोशिश करना और आप लोग ये सोच के चलना कि एक टेस्ट हो रहा है तो तीस में से आप लोग का कितना मार्क्स आ रहा है, इसका हिसाब से आप लोग देखते रहना क्वेश्चन को और वीडियो आप लोग पूरा देखना। इससे पहले भी मैं इंग्लिश का क्लास, मैथ का क्लास, जीके का क्लास, रीजनिंग का क्लास ले लिया हूँ, तो आप लोग वो वाला वीडियो जरूर देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आज का first question, which hill station is called as queen of Satpura. किस हिल स्टेशन को सतपुड़ा की रानी कहा जाता है? सतपुड़ा की रानी या क्वीन ऑफ सतपुड़ा कौन सा हिल स्टेशन को बोलते हैं? Option number A Pachmarhi, option number B आप देख सकते हैं Nilgiri, option number C Mahendragiri, option number D cardamom. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग आंसर दे दीजिए। इसका राइट आंसर आप, आप लोगों के हिसाब से क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पचमढ़ी। ठीक है, तो option number A is the right answer हो जाएगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि क्वीन ऑफ सातपुड़ा कौन सा डिस्ट्रिक्ट में या कौन सा स्टेट में आता है, तो ये आप लोगों को जानना चाहिए। तो क्वीन ऑफ सातपुड़ा कौन सा स्टेट में आता है, तो ये आता है मध्य प्रदेश। ठीक है, एमपी में आता है। और एक क्वेश्चन आता है कि इंडिया का हार्ट किसको बोलते हैं, द हार्ट ऑफ इंडिया कौन सा स्टेट को बोलते हैं, तो मध्य प्रदेश को बोलते हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश इंडिया का मैप का पूरा बीच में अवस्थित होता है, बीच में लोकेटेड होता है, इसीलिए मध्य प्रदेश को बोलता है हार्ट ऑफ इंडिया। ठीक है, तो ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट का अंदर आता है? Hoshangabad, Hoshangabad, H O S A N G A B A D, Hoshangabad. अभी एक रिक्रूटमेंट निकाल के आया था S P M C I L Hoshangabad की तरफ से, तो ये एमपी में अवस्थित है। तो क्वीन ऑफ सातपुड़ा कहाँ पे अवस्थित है? एमपी में अवस्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर का आप देख सकते हो, which national highway connects Delhi and Kolkata via Mathura and Varanasi. कौन सा एन एच या नेशनल हाईवे दिल्ली और कोलकाता को जो मतलब कनेक्ट किया है, तो वाया क्या क्या है? मथुरा है और वाराणसी वाया है। तो कौन सा नेशनल हाईवे कनेक्ट किया है दिल्ली और कोलकाता को? Option number A N H four, option number B N H two, option number C N H ten, option number D N H ten. तो सेम ऑप्शन टाइप हो गया, कोई बात नहीं। तो आप लोग आंसर दे दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप देख सकते हो option number B N H two. ठीक है, तो एन एच टू क्या क्या है, दिल्ली का साथ कोलकाता को कनेक्ट किया है। तो भाया क्या है, मथुरा है और वाराणसी है। ठीक है, और एक क्वेश्चन आता है most important question, longest national highway of India क्या होता है? Longest national highway of India होता है एन एच फोर्टी फोर। ठीक है, तो इससे पहले था एन एच सेवन था, तो अभी चेंज हो गया, तो चेंज होके हो गया है एन एच फोर्टी फोर। और एक क्वेश्चन होता है स्मॉलेस्ट नेशनल हाईवे, तो smallest national highway of India क्या है? N H national highway forty seven ये होता है इंडिया का स्मॉलेस्ट नेशनल हाईवे। ठीक है, तो ये सब आप लोग को जानना चाहिए, कभी कभी लार्ज पूछता, कभी लॉन्गेस्ट पूछता, कभी कभी स्मॉलेस्ट पूछता। इसके बाद in radio communication the signals emitted by the transmitting antenna are reflected on, जो रेडियो कम्युनिकेशन होता है तो जो सिग्नल एमिटेड होता है तो वो कौन सा जो वायुमंडल का या एटमॉस्फेयर का जो लेयर होता है तो कौन सा लेयर से रिफ्लेक्ट होके आता है? Option number A stratosphere, option number B ozonosphere, option number C ionosphere, option number D troposphere. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आयनोस्फीयर। ठीक है, तो रेडियो सिग्नल जो आता है, रेडियो कम्युनिकेशन जो होता है हम लोग का तो घर पे, तो वो होता है आयनोस्फीयर से वो रिफ्लेक्ट होके आता है। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करते हैं एटमोस अर्थ एटमॉस्फेयर का जो लेवल होता है, सबसे जो लोएस्ट लेवल होता है वो होता है ट्रोपोस्फियर। ठीक है, तो ये रहता है सिक्स से टेन किलोमीटर के अंदर। उसका बाद आता है स्ट्रेटोस्फीयर, उसका बाद आता है मेसोस्फीयर, उसका बाद आता है थर्मोस्फीयर, उसका बाद जो आता है जीरो टू पाँच सौ किलोमीटर का बाद जो आता है वो होता है एक्सोस्फीयर का अंदर आता है। ठीक है, पाँच सौ किलोमीटर का बाद जो आता है एक्सोस्फीयर के अंदर आता है। तो ट्रोपोस्फीयर में क्या होता है, सबसे ज़्यादा इधर मतलब सबसे ज़्यादा झड़ होता है, स्ट्रॉम जिसको बोलते हैं, और बारिश इधर सबसे ज़्यादा इधर झमेला लगा रहता है। ठीक है, और सबसे शांत मंडल कहाँ किसको बोलते हैं, तो एक एक तो एक स्पीयर है आप देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा शांत या क्वाइट कौन सा लेयर है, तो ये होता है स्ट्रेटोस्फीयर। कभी कभी क्वेश्चन आता है जो एरोप्लेन जाता है, एरोप्लेन कौन सा आ, मतलब लेयर के अंदर अंदर से जाता है, तो वो जाता है स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर। ठीक है, और आयनोस्फीयर जो होता है आप देख सकते हैं जो मेसोस्फीयर है, तो मेसोस्फीयर और आयनोस्फीयर इधर होता है, तो आयनोस्फीयर से रेडियो कम्युनिकेशन रिफ्लेक्ट होकर आता है। Okay, next question four number का, which one of the following is an endangered species, निम्नलिखित में से कौन सी एक लुप्तप्राय प्रजाति है, मतलब ऑलरेडी लुप्तप्राय हो गया है, मतलब बहुत कम इन लोगों को हम, इन सबको हम देख पाते हैं। तो ऑप्शन नंबर है black buck, option number D blue sheeps, option number C Gangetic dolphin, option number D mithun. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B blue sheeps. ठीक है, तो ऑलरेडी 50 सेट में प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा दिया हूँ। तो हिंदी में 15 सेट है और बाकी 35 इंग्लिश में है। तो एक प्रैक्टिस सेट जो है, तो 20 प्रैक्टिस सेट जो इंग्लिश में प्रोवाइड किया हूँ वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि सीबीटी एग्जाम में जो भी क्वेश्चन कॉपी होगा वही प्रैक्टिस टेस्ट से आएगा, ठीक है। तो आप लोग वो वाला पीडीएफ सब जरूर पढ़ लेना, ठीक है। तो आप लोग अगर पीडीएफ को देखना चाहते हैं, अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग का लिंक रहेगा WhatsApp Group का और टेलीग्राम ग्रुप का, तो आप लोग उधर जुड़ जाइए, मैं उधर आप लोग के लिए प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो मेरा मेहनत अगर अच्छा लगे, क्लास अच्छा लगे तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को ऐसे ही पल पल का अपडेट मिलता रहेगा। इसके बाद what is the normal blood volume in human adult, तो ये हो जाएगा ह्यूमन एडल्ट हो जाएगा। तो ब्लड वॉल्यूम क्या होता है, ह्यूमन कोई जो आदमी होता है एक एडल्ट आदमी का, तो ब्लड वॉल्यूम कितना होता है, 1 litre, option number B 3 litre, option number C 5 litre, option number D 7 litre. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C 5 litre, ठीक है। तो ये आप लोगों को जानना चाहिए, C is the right answer हो जाएगा। Next question, the fasting blood glucose level adults in dash milligram slash hundred M L is. तो फास्टिंग जब हम लोग करते हैं तो फास्टिंग करते टाइम ब्लड ग्लूकोज लेवल क्या होता है हंड्रेड एम एल में, तो होता है ऑप्शन नंबर ए दो सौ, ऑप्शन नंबर बी एक सौ साठ, ऑप्शन नंबर सी एक सौ, ऑप्शन नंबर डी सिक्सटी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फास्टिंग ग्लूकोज लेवल जो होता है तब क्या हो जाता है, हंड्रेड मिलीग्राम होता है हंड्रेड एम एल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं सेवन नंबर का question, by which constitution amendment act right to property case to remain a fundamental right. मतलब कौन सा संविधान में जो संशोधन हुआ था, कौन सा संशोधन में राइट टू जो प्रॉपर्टी, जो संपत्ति का अधिकार है, तो वो मौलिक अधिकार में बनाया गया था। तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान का संशोधन में बनाया गया था? Option number A forty fourth, option number B forty two, option number three forty three, option number D forty five. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर ए आप देख सकते हैं फोर्टी फोर्थ। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में क्या हुआ था, संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकार में कन्वर्ट किया गया था, बदल मतलब लिखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर का, truth is the ultimate reality and it is God. किसने कहा सत्य ही परम सत्य है और यही ईश्वर है? तो किसने कहा था? Option number A Swami Vivekananda, option number B Rabindranath Tagore, option number C Mahatma Gandhi, option number D Radha Krishnan. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Mahatma Gandhi, ठीक है। तो महात्मा गांधी क्या क्या था कि truth is the ultimate reality, मतलब सत्य ही परम सत्य है और यही ईश्वर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर का, who founded the Naujawan Bharat Sabha. Naujawan Bharat Sabha की स्थापना किसने की थी? तो option number A B C Pal, option number B G Subramaniam Iyer, option number C Sardar Bhagat Singh. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सरदार भगत सिंह, ठीक है। Option number C is the right answer हो जाएगा।
तो इसका बाद एक मैराथन क्लास में लाऊंगा जीके का, तो बहुत सारा जीके रहेगा उसमें आप लोगों का मोर देन हंड्रेड या मोर देन टू हंड्रेड जीके आप लोग को मिल जाएगा, जो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसका बाद आप देख सकते हैं solid which conduct electricity at higher temperature but not at lower temperature are called. कोई भी एक सॉलिड होता है, ठोस पदार्थ होता है जो हाई टेम्परेचर में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है लेकिन लो टेम्परेचर में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता, उसको क्या बोलते हैं? Super conductor, metallic conductor, semi conductor या इंडक्टर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सेमी कंडक्टर। मतलब क्या होता है, कोई भी एक ठोस पदार्थ है तो हाई टेम्परेचर जब भी होगा इलेक्ट्रिसिटी को कैरी करेगा लेकिन लो टेम्परेचर में कैरी नहीं करेगा। सेमी कंडक्टर बोलता है। मेटल में क्या होता है, मेटल में लो टेम्परेचर में वो इलेक्ट्रिसिटी मतलब कंडक्ट होता है, कैरी होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेमी कंडक्टर। और एक क्वेश्चन आता है कि ओम्स लॉ किसके लिए वैलिड नहीं होता, तो राइट आंसर हो जाता है सेमी कंडक्टर के लिए वैलिड नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन नंबर का, which one of the following has the greatest mass, निम्नलिखित में से किसका पास सबसे बड़ा द्रव्यमान है? सबसे ज़्यादा मास किसका है? Option number A electron, option number B proton, option number C neutron, option number D hydrogen nucleus. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी न्यूट्रॉन, ठीक है। तो न्यूट्रॉन का सबसे बड़ा द्रव्यमान होता है या सबसे मास ज़्यादा होता है। इसका मास कितना होता है आप लोग को जानना चाहिए, one point six seven into ten to the power minus twenty seven होता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को जानना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर का, Rowlatt Act nineteen nineteen was enacted during the period of. Rowlatt Act उन्नीस सौ उन्नीस साल में जो एनेक्टेड हुआ था, अधिनियमित हुआ था, मतलब स्थापित हुआ था, चालू हुआ था, किसका पीरियड में, किसका शासनकाल में हुआ था? Option number A Lord Chelmsford, option number B Lord William, option number C Lord Minto, option number D Lord Bentinck. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Lord Chelmsford. तो चेम्सफोर्ड का शासनकाल में राउलाट एक्ट को इनेक्टेड किया गया था, ठीक है। तो नाइनटीन नाइनटीन में क्या हुआ था? और एक चीज़, जालियन वालाबाग मैसेक्रे हुआ था, ठीक है। तो थर्टीन अप्रैल हुआ था, ये भी आप लोगों को जानना चाहिए, ओके। तो किसका, और एक क्वेश्चन आता है, किसका निर्देश में जालियन वालाबाग जो मैसेक्रे हुआ था उसमें गोली चलाया गया था? तो जनरल ओ डायर, ठीक है, जनरल ओ डायर का परमिशन में, आदेश में गोली चलाया गया था, ठीक है। Next question, who was regarded by Gandhi as political guru? Gandhi ji का राजनीतिक गुरु का हिसाब से किसको माना जाता है? Option number A Lala Lajpat Rai, option number B Bipin Chandra Pal, option number C Bal Gangadhar Tilak, option number D Gopal Krishna Gokhale. Gandhi ji का राजनीतिक गुरु का हिसाब से किसको माना जाता है?
Option number D Gopal Krishna Gokhale. ठीक है, तो Gopal Krishna Gokhale is the right answer हो जाएगा, option number D is the right answer हो जाएगा। ठीक है, next question, which one of the following Indian state is the largest producer of natural rubber. तो इंडिया का कौन सा स्टेट में सबसे ज़्यादा नेचुरल प्राकृतिक रबर उत्पादक ना मतलब स्टेट होता है या सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Tamil Nadu, option number B Kerala, option number C Assam, option number D Andhra Pradesh. इसका राइट आंसर हो जाएगा केरला। केरला में सबसे ज़्यादा थोरियम भी पाया जाता है, थोरियम भी पाया जाता है और नेचुरल रबर भी पाया जाता है। ठीक है, केरला का राजधानी क्या होता है? तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर का, India is the largest producer and consumer of. Bharat कौन सा चीज़ में सबसे बड़ा उत्पादक होता है और उपभोक्ता भी होता है? तो कंज्यूम भी करता है और प्रोड्यूस भी, मतलब उत्पादन भी करता है। तो सबसे ज़्यादा क्या उत्पादन करता है और कंज्यूम भी करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A paddy, option number B tea, option number C coffee, option number D sugar. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी टी। ठीक है, तो टी चाय सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है और कंज्यूम भी होता है इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन 60 नंबर का, what does ozone layer absorb. Ozone स्तर क्या एब्जॉर्ब करता है, अवशोषित करता है? Option number infrared ray, option number B ultraviolet ray, option number C X ray, option number D Y ray. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B ultraviolet rays. ठीक है, तो option number B is the right answer हो जाएगा। ओजोन लेयर में अल्ट्रावायलेट रे का वजह से क्या होता है? ओजोन होल सृष्टि होता है, ओजोन होल बनता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को जानना चाहिए अल्ट्रावायलेट रे का वजह से। Next question, the type of mirror used in the automobile to see the traffic on the rear side. तो जो ऑटोमोबाइल होता है, जैसे बाइक कोई भी होता है, कार होता है, उसका जो मिरर होता है लगा रहता है, जो पीछे पीछे जो ट्रैफिक होता है, ट्रैफिक को देखने के लिए काम में आता है, या मिरर जो यूज़ होता है हम लोग इजीली बोल सकते हैं, तो उसमें कौन सा मिरर होता है? कन्वेक्स, कॉन्केव, प्लेन कॉन्केव या प्लेन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कन्वेक्स मिरर होता है। ठीक है, कभी कभी क्वेश्चन आता है कि जो बाइक का जो हेडलाइट होता है, हेडलाइट में कौन सा मिरर रहता है, तब होता है कॉन्केव मिरर होता है। ठीक है, बोलते हैं जब हम लोग सैलून में सेविंग करते हैं तो सेविंग करते टाइम कौन सा मिरर रहता है, वो भी रहता है concave mirror. Next question, in which year did Amartya Kumar Sen received Nobel prize in economics. कौन सा साल में अमर्त्य कुमार सेन नोबेल प्राइज जीता था इकोनॉमिक्स में? तो अलग-अलग सब्जेक्ट में नोबेल प्राइज मिलता है, जैसे फिजिक्स में मिलता है, पीस में मिलता है, ये इकोनॉमिक्स में मिलता है, केमिस्ट्री में मिलता है। ठीक है, तो बोला है कि अमर्त्य कुमार सेन इकोनॉमिक्स में जो नोबेल मिला था उसको, तो कौन सा साल में मिला था? ऑप्शन नंबर है 1998, ऑप्शन नंबर बी 1995, option number C 2000, option number A 1990। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 1998। ठीक है, ये मेरा डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ ईयर है, तो 1998 मतलब उन्नीस सौ अठानवे साल में आ, मिला था अमर्त्य कुमार सेन को इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज। ओके, Next question, surface water is better source of drinking water because it is poor in, मतलब जो सरफेस सतह का वो पानी होता है तो हम लोग जनरली ड्रिंकिंग वाटर के लिए ड्रिंकिंग वाटर का सोर्स का हिसाब से हम लोग यूज़ करते हैं। तो इसका कारण क्या होता है, इसमें क्या कमी रहता है, कम रहता है डस्ट, बैक्टीरिया, आर्सेनिक, एल्गी। तो इसमें आर्सेनिक कम रहता है, इसीलिए हम लोग उसको जो सरफेस वाटर होता है उसको हम लोग ड्रिंकिंग वाटर का हिसाब से हम लोग पीते हैं। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्सेनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर का ये हो जाएगा द टर्म, टर्म हो जाएगा T E R M, term genetics was coined by. तो टर्म जेनेटिक्स जो होता है, तो जेनेटिक्स वर्ड किसने कॉइन किया था, मतलब किसने स्टार्ट किया था, बोला था। Option number A Morgan, option number B Mendel, option number C Bateson, option number D Johannsen. इसका राइट आंसर हो जाएगा जेन-, जेनेटिक्स जब भी बोलेगा तब हो जाएगा मेंडेल। ठीक है, तो Mendel is the right answer हो जाएगा, option number B. Next question 21 number का, the maximum biological damage is produce by. Maximum जो बायोलॉजिकल जैविक निष्पारण होता है तो किसका वजह से होता है, तो option number A X-ray, option number B gamma ray, option number C beta ray, option number D alpha ray. तो गामा रे सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है, तो गामा रे का वजह से क्या होता है, जैविक डैमेज होता है, निष्पारण होता है। ठीक है, option number B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर का, which one of the following is not a secondary storage unit. Computer में कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट नहीं होता? कंप्यूटर में दो स्टोरेज यूनिट होता है, एक होता है प्राइमरी और एक होता है सेकेंडरी। प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी जो होता है वो कंप्यूटर के अंदर रहता है, और सेकेंडरी मतलब हम लोग को बाहर से यूज़ करना पड़ता है, जैसे डीवीडी होता है, फ्लॉपी होता है, मैग्नेटिक टेप होता है, पेन ड्राइव होता है, तो बाहर से हम लोग यूज़ करते हैं। लेकिन रैम जो होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी जो होता है, तो वो होता है प्राइमरी मेमोरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर का, which international agency is working for the protection of the environment. पर्यावरण का सुरक्षा के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी काम कर रही है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A NASA, NASA तो नहीं होगा। Option number B UNO, UNO भी नहीं होगा। Option number C Greenpeace. तो ग्रीन पीस एक ऐसा एजेंसी है जो परिवेश या, आ, पर्यावरण का सुरक्षा के लिए काम करती है। ठीक है, next question, autobiography of an unknown Indian was written by. एक किताब है autobiography of an unknown Indian, तो ये बुक का राइटर या लेखक कौन है, किसने लिखा था? Option number A R K Narayan, option number B Nirad C Chaudhuri, option number C R K Laxman, option number D Rajmohan Gandhi. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Nirad C Chaudhuri. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन और most important question, the first recipient of Bharat Ratna was. Bharat Ratna पाने वाला पहला व्यक्ति थे तो कौन थे? तो option number A Jawaharlal Nehru, option number B Govind Ballabh Pant, option number C B C Roy, option number D C V Raman. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D C V Raman. ठीक है, तो सी वी रमन भारत का पहला व्यक्ति था जिसको भारत रत्न मिला था पहला बार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, who is also known as lady with the lamp. तो लेडी विद the lamp का हिसाब से हम लोग किसको जानते हैं? Sarojini Naidu, option number B Florence Nightingale, option number C Indira Gandhi, option number D Mayawati. तो अगर आप लोग शायद सेवन या एट में एक चैप्टर था the lady with the lamp, तो इस किसको बोलते हैं आप लोग सभी स्टूडेंट जानते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरेंस नाइटिंगेल हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको एक एक करके मैं सिलेक्ट किया हूँ और आप लोगों के लिए इधर लाया हूँ। तो ठीक है, नेक्स्ट, who wrote that सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, तो किसने लिखा था ए सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा? तो option number C is the right answer हो जाएगा, मोहम्मद इकबाल ने लिखा था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन मैं पहले ही डिस्कस कर दिया हूँ, जीके का जो सीरीज चल रहा है तो उसमें भी मैं बता दिया था कि ये जो गा, गाना है किसने गाया था, तो मोहम्मद इकबाल ने गाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर का, the highest peak in India is, Bharat की सबसे ऊंचा चोटी है, तो सबसे हाईएस्ट पीक क्या है? Kamet, Nandakot, option number C Nanda Devi, option number D K two Godwin Austen. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D K two Godwin Austen. ठीक है, सबसे ऊंचा पीक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर का, plague is caused by, plague किसका कारण में होता है? Option number A bacteria, option number B protozoa, option number C virus, option number D all of this. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा bacteria. Option number A is the right answer हो जाएगा बैक्टीरिया। तो प्लेग कैसे होता है? प्लेग होता है चूहा काटने से प्लेग होता है। ठीक है, ये चीज़ आप लोग को जानना चाहिए।
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आज का क्लास का, the process of photosynthesis involves conversion of, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में रूपांतर शामिल है, जिसको बंगाली में बोलते हैं सालोक संश्लेषण, उसको हिंदी में बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। तो फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में क्या कन्वर्सन होता है, कौन सा एनर्जी कौन सा एनर्जी में कन्वर्ट होता है? Option number A chemical energy into radiant energy, chemical energy रेडिय radiant energy में बदलता है। Option number B chemical energy mechanical energy में बदलता है। Option number C solar energy chemical energy में बदलता है। Option number D mechanical energy solar energy में बदलता है। तो इसमें क्या होता है, सन से जो एनर्जी आता है सोलर एनर्जी से केमिकल एनर्जी में बदलता, तो सोलर एनर्जी से केमिकल एनर्जी में बदलता। तो option number C is the right answer हो जाएगा। तो आज the total thirty important question, most important question जो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। इसका बाद आएगा एक फ्री फायर क्लास जिसमें आप लोगों का डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, नया पैटर्न का, एग्जाम पैटर्न का हिसाब से आप लोग को क्वेश्चन रहेगा। कल जो क्वेश्चन का पैटर्न दिया है उस पैटर्न का हिसाब से टोटल डेढ़ सौ से दो सौ जीके रहेगा। उधर से आप लोग का कॉमन आने का बहुत चांसेस है। तो ऐसे आप लोग क्लास को देखते रहना जब तक आप लोग का एग्जाम नहीं हो रहा है तब तक, ठीक है। तो ऐसे हर पल का अपडेट पाने के लिए टेक्निकल जॉब का या जो भी ऐसे देख सकते हैं नेवी एग्जाम का अपडेट पाने के लिए आप लोग चैनल के साथ जुड़े रहना। ऐसे आप लोगों का हर चीज़ का अपडेट मिलता रहेगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में, बाय बाय।